नमस्कार, आप देख रहे हैं Doordarshan किसान, मैं हूं अदिति शर्मा। स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम विचार विमर्श में, एक ऐसा कार्यक्रम जिसमें हम खेती से जुड़े किसी खास पहलू पर विचार विमर्श करते हैं ताकि किसान उसका लाभ उठा सके। देश में करीब 48 फीसदी खेती मानसून की मेहरबानी पर है और देश का 80 फीसदी से अधिक मोटा अनाज दलहन और तिलहन इन्हीं खेतों से मिलता है। लेकिन इसके बावजूद ये क्षेत्र जलवायु परिवर्तन के दुष्प्रभावों के असर में है। अक्सर सूखे जैसी आपदाओं से प्रभावित हो जाते हैं और अगर अधिक बारिश हो जाए तो भी अच्छा खासा नुकसान हो जाता है। ऐसे में वर्षा जल संचयन यानी बारिश के पानी को सहेजना किसी रामबाण से कम नहीं है। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, हर खेत को पानी, प्रति बूंद अधिक फसल जैसे कदम इसी सक्रियता की ओर इशारा करते हैं। इस साल अब मानसून अपने शबाब पर है, तो यही मौका है कि हम बरसात के इस पानी को अगले मानसून तक के लिए सहेज कर रखें ताकि हमारी साल भर की जरूरतें पूरी हो सके। मगर कैसे होगा ये सब, इसी पर आज हम विचार विमर्श करेंगे। सहेजें इस बरसात को। इस पर विचार विमर्श के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं राष्ट्रीय वर्षा सिंचित क्षेत्र प्राधिकार के तकनीकी विशेषज्ञ श्री विश्वेश्वर रथ जी। साथ ही साथ हमारे साथ मौजूद हैं भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की पूर्व निदेशक और प्रधान वैज्ञानिक डॉक्टर रविंद्र कौर।
नमस्कार।
और इसी के साथ हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं भारतीय मृदा एवं जल संरक्षण संस्थान देहरादून के प्रधान वैज्ञानिक डॉक्टर अंबरीष कुमार।
नमस्कार।
और हमारे साथ चर्चा में शामिल होने आए हैं आईएआरआई के वाटर टेक्नोलॉजी सेंटर से जुड़े प्रधान वैज्ञानिक डॉक्टर डी के सिंह।
नमस्कार।
आप सभी का Doordarshan किसान पर बहुत बहुत स्वागत है। तो आइए आज के हमारे इस बातचीत के सिलसिले की शुरुआत करें, उससे पहले हम नजर डाल लेते हैं हमारी एक खास रिपोर्ट पर।
सन 1960 और 1970 के दशक में देश में हरित क्रांति ने जन्म लिया और देश के अन्नागारों को भर दिया। वर्ष 1950 और इक्यावन में जहाँ कुल पैदावार 50.8 मिलियन टन थी, वहीं अब साल 2017 और 18 में ये अब दो मिलियन टन पर पहुँच गई है। देश आयातक से निर्भर हो गया है, लेकिन इसकी कीमत भी उसे चुकानी पड़ी है। अधिक पैदावार देने वाले बीज, सिंचाई के तहत आने वाला क्षेत्र और उर्वरकों के बढ़ते इस्तेमाल से पैदावार में इजाफा तो हो गया, लेकिन आज ये बात सामने आ रही है कि कई जगहों पर जमीन के नीचे के पानी का स्तर हर साल काफी नीचे जा रहा है।
पंजाब, हरियाणा जैसे अधिक उपज वाले क्षेत्रों में ये समस्या और अधिक गहरा चुकी है। अनुमान है कि जोत का औसत आकार घटने, प्रति व्यक्ति जल की उपलब्धता कम होने और पानी की गुणवत्ता में कमी आने का असर जल स्रोतों के सतत उपयोग पर पड़ेगा और अनुपजाने की लक्ष्यों को दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। सवाल ये है कि पानी की इस कमी को कैसे पूरा किया जाए। इसका उपाय है बारिश जल संचयन, यानी आसमान से बरसने वाले कुदरती पानी का संचयन कर लिया जाए। देश की तकरीबन आधी खेती बारिश के पानी से ही जीवन पाती है। ऐसे इलाकों में बारिश के पानी को जमा करना और भी अधिक जरूरी हो जाता है। देश के पहाड़ी और पठारी इलाकों में वर्षा जल संचयन अधिक चुनौतीपूर्ण है, क्योंकि ऐसे इलाकों में वर्षा जल अधिक नष्ट हो जाता है।
तो अभी आपने हमारी एक खास रिपोर्ट देखी। आइए हमारी चर्चा की शुरुआत करते हैं। विश्वेश्वर रथ जी, सबसे पहले आपके पास आना चाहेंगे कि अभी हमने देखा कि देश में करीब 48 फीसदी खेती जो है वो वर्षा पर आधारित है और साथ ही साथ इनमें से काफी इलाके ऐसे भी हैं जहां पर अभी भी एक फसली खेती होती है। सच क्या है और अगर हम बात करें इस सूरत को बदलने की तो इसके लिए क्या कदम उठाए जा रहे हैं?
भारत में करीब हमारे 140 मिलियन हेक्टेयर में खेती होता है। उसमें से 68 मिलियन हेक्टेयर जो है उसमें इरिगेशन का प्रावधान है। बाकी जो आपका 72 मिलियन हेक्टेयर जो है वो रेनफेड के ऊपर कम्प्लीटली आधारित है। ये 72 मिलियन हेक्टेयर में जहाँ उसमें आपका एरिड जोन है जहाँ 500 से कम मिलीमीटर रेनफॉल होता है, जो सेमी एरिड है जो 500 से साढ़े सात सौ के है, और ये साढ़े सात सौ से ग्यारह सौ एम एम है जो हम सब ह्यूमिड बोलते हैं, और 1100 के ऊपर भी रेनफॉल एरिया भी होता है। ये सारे मिला के करीब 72 जो आपका टोटल जो रेनफेड एरिया है उसमें 72 मिलियन हेक्टेयर है।
जी।
तो जहाँ बर वर्षा कम होता है, करीब 500 से या सेमी एरिड जोन है, एरिड जोन है, वहाँ पे जितना पानी होता है ये एक ही मानसून में मोस्टली 30-40 इवेंट होता है जिसमें एक ही खेती हो पाता है।
हम्म।
एंड बाकी जो क्योंकि बाकी पानी का बहुत कमी होता है, मॉइस्चर कम रहता है, तो बाकी एरिया में खेती नहीं होता है।
जी।
तो मोस्टली रेनफेड एरिया जो है इसमें इसमें एक ही खेती होता है।
जी। हम्म। हम्म।
जहाँ 1100 या 1100 से ज़्यादा रेनफॉल है वहाँ कुछ कुछ जगह में हम डबल खेती होता है, लेकिन फिर भी इवन उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, बिहार वहाँ पे भी कुछ खेती है जहाँ पे एक ही खेती होता है, ओनली मोस्टली पैडी होता है। बाकी टाइम करीब 28 मिलियन हेक्टेयर जो है वो फैलो लैंड रहता है, दूसरा क्रॉप नहीं लेते हैं।
जी। जी।
इसीलिए जो नेशनल रेनफेड एरिया अथॉरिटी जो हम जो हुआ है सरकार ने गठन किए हैं, इसका मेन लक्ष्य जो है जो रेनफेड एरिया है में जहाँ प्रोडक्टिविटी बहुत कम है, इरिगेटेड एरिया में तीन टन से ज़्यादा है productivity per hectare, rainfed area में अभी भी एक से एक डेढ़ टन पर हेक्टर का प्रोडक्टिविटी है, जिसलिए वो ऑलमोस्ट सब्सिस्टेंस खेती मानती है।
हम्म। जी। हम्म।
मन Farmer का जितना हो, उगाता है वो अपने खर्चे में निकल जाता है, उस टाइप का खेती होता है। वहाँ कैसे प्रोडक्टिविटी बढ़ाना है वो हमारा मेन लक्ष्य है। उसमें कैसे, तो उसमें पानी सबसे बड़ा मुद्दा है कि बिना पानी में कोई खेती तो नहीं हो सकता है।
जी। जी।
रेनफेड एरिया में वहाँ पे आजकल जो क्लाइमेट चेंज का थोड़ा बहुत प्रभाव है, कहीं मानसून कहीं ज़्यादा होता है, कहीं डिले होता है, कहीं इवेंट भी कम हो जाता है, कहीं ज़्यादा मानसून हो, बारिश होता है, एक एक इवेंट, ये सारे को लक्ष्य रखते हुए कैसे उसको सही ढंग से वो रेनफॉल को मैनेज करना है, कैसे उसको खेती में प्रॉपर उपयोग करना है, मीन्स रेनफॉल का ज़्यादा से ज़्यादा कैसे उपयोग हो सकता है खेती प्रोडक्शन में, मॉइस्चर कैसे सॉइल मिट्टी के अंदर कंजर्व करना है, वो सारे टेक्नोलॉजी हमारा जो Indian Council of Agriculture Research का जो सेंटर के माध्यम से डिफरेंट टेक्नोलॉजी आता है, उसको हम प्रोग्राम के माध्यम से कैसे उपयोग करेंगे, Farmer कैसे उसको
हम्म, हम्म। जी। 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 तो ये कैसे हमारे किसान इस वर्षा जल का इस्तेमाल अपनी खेतीबाड़ी में कर सकते हैं, कैसे इस पानी का संरक्षण कर सकते हैं, इसके बारे में आपसे जानेंगे। लेकिन हम आगे बढ़ते हैं, डॉक्टर रविंद्र कौर आपके पास आना चाहेंगे, आपसे जानना चाहेंगे कि अगर जो उपयोग में आया हुआ पानी है उसके अगर बारे में अगर हम बात करें तो कितना उपयोग में आया हुआ जल जल शोधन के अभाव में नष्ट या फिर बर्बाद हो रहा है, इसके बारे में बता दें।
देखिए, जहाँ तक कि हिंदुस्तान हमारी कंट्री का सवाल है, वहाँ प्रतिदिन तकरीबन 6000 करोड़ लीटर जो अपशिष्ट जल है, जिसे आप कह रहे हैं यूज्ड वाटर, वो वो जनरेट होता है। और इस 6000 करोड़ लीटर का मात्र केवल 30 प्रतिशत ही शोधन के लिए इस उसको प्रक्रिया में डाला
अमल किया जाए।
जी।
जाता है।
हम्म, हम्म।
और इसका जो 70 प्रतिशत जो मल जल है, जो कि बिना किसी शोधन क्रिया के, वह यूँ ही नदियों, नालों और जो हुसैन सागर लेक का एक एक्सीलेंट एग्जाम्पल है, वो वहाँ पर जाके इकट्ठा हो जाता है और पर्यावरण में प्रदूषण फैलाता है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी, तो उसका शोधन के अभाव में काफ़ी जो है बर्बाद हो रहा है अगर हम बात करें यूज्ड वाटर की।
काफ़ी और ऐसा या।
जी बिल्कुल। डॉक्टर कुमार आपके पास आना चाहेंगे, आपका जो भारतीय मृदा एवं जल संरक्षण संस्थान है वो क्या कहता है, उपयोग में आया हुआ जल कितना नष्ट हो रहा है, साथ ही साथ अगर हम वर्षा जल की बात करें तो आपके आंकड़े क्या कहते हैं, कितनी बर्बादी हो रही है?
जहाँ तक वर्षा जल की बर्बादी की बात देखें तो मानसून में दिखाई दे रहा है, चारों तरफ बाढ़ आई हुई है और कितना पानी खास करके ये चार महीने में समुद्र में चला जाता है, करीबन 20 से 25 परसेंट या इससे अधिक भी चला जाता है। जब इसको हम अपने किसानों के खेत पर देखें तो इसका उलट ही एक आयाम है। वर्षा और मिट्टी का कटाव दोनों एक दूसरे सिक्के के पहलू हैं। इस समय देखिए तो मिट्टी का कटाव ज़बरदस्त है। जिस जिस भी नदियों को आप देखें उसकी पानी कितना मटमैला है वो आपको इशारा कर रहा है कि कितना मिट्टी कट रही है खेतों से। तो हमारा जो खेती का क्षेत्र है पूरा, उसका करीबन 104 मिलियन हेक्टेयर किसी न किसी मृदा क्षरण से प्रभावित है। वो भौतिक मृदा क्षरण हो, रासायनिक मृदा क्षरण हो या अन्य प्रकार के और भी क्षरण हैं, उसके माध्यम से हो रहा है। इसमें से करीबन तिहत्तर मिलियन हेक्टेयर आप कह सकते हैं कि लगभग सत्तर प्रतिशत जो क्षरण हो रहा है वो पानी के माध्यम से हो रहा है। तो यदि आपकी ज़मीन की ऊपरी सतह कट के और इस नदी नालों के माध्यम से समुद्र में चली जाती है या नदी में भी बैठ जाती है, तो इससे किसान के खेतों से कितना अधिक पौष्टिक जो गुण है, मीन्स उसके एलिमेंट्स हैं, वो सब निकल जा रहे हैं। तो वो जो पौष्टिकता है खेतों से, मिट्टी के कटाव से निकल रही है, इसको हम कैसे नियंत्रित करें?
जी।
तो जल संरक्षण जो बात हम लोग अभी अगले सत्र में भी करेंगे, तो जल संरक्षण एक ऐसा है, जल और मृदा दोनों एक साथ हैं।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
यदि हम जल का संरक्षण करते हैं सही तरीके से, तो अपने आप मृदा का भी संरक्षण हो जाता है।
हम्म जी।
तो हमारा कोशिश यही रहता है कि मृदा को बचाया जाए जल के संरक्षण के माध्यम से, तो
हम्म जी, जल संरक्षण करके मृदा की रक्षा भी की जाए ताकि जो उसमें पोषक तत्व हैं वो भी बरकरार रखे और जो हमारी फसल है वो भी अच्छी गुणवत्ता वाली हो सके।
की जाए, उस बरकरार रहे।
बिल्कुल, ये तो बात हो गई कि जल की बर्बादी कितनी हो रही है।
हम्म।
अब डॉक्टर सिंह आपके पास आना चाहेंगे, आपसे जानना चाहेंगे कि उपयोग में आए जल की अगर हम बात करते हैं या फिर वर्षा जल की अगर हम बात करते हैं तो बर्बादी की अगर हम इसकी बात करें तो ये सिर्फ शहरी क्षेत्रों में होती है या फिर ग्रामीण इलाकों में भी ऐसा कुछ हो, देखा जाता है?
जहाँ तक वर्षा जल का जल की बर्बादी का प्रश्न है, वो चाहे शहरी क्षेत्र हो चाहे ग्रामीण क्षेत्र हो, जहाँ भी अगर इसको हम कंजर्वेशन या संरक्षण अच्छे तरीके से नहीं करेंगे वहाँ हर जगह होती है। तो ये दोनों जगहों, दोनों एरिया में होती है, दोनों क्षेत्र में होती हैं, चाहे शहरी क्षेत्र हो चाहे ग्रामीण क्षेत्र हो।
जी।
और इसमें इसके पहले मैं कुछ और आगे चर्चा करूं, मैं ये ऐड करना चाहूँगा कि जो अभी आपने कहा कि हमारे देश में लगभग 48 प्रतिशत जो खेती है वर्षा आधारित है, इसको मैं थोड़ा सा इसमें और जोड़ना चाहूँगा। ये 48 प्रतिशत ही नहीं, लगभग पूरी की पूरी खेती हमारे देश में वर्षा आधारित ही है। जो नहरी क्षेत्र, जो नहरों से जो भी सिंचाई हो रही है वहाँ का भी पानी वर्षा का ही पानी होता है, जो बड़े-बड़े बांधों में हम रोक के रखते हैं। और जो भूजल से भी जिस एरिया में क्षेत्रों में सिंचाई हो रही है, वास्तव में वो भी वर्षा जल ही होता है, जो ग्राउंड वाटर रिचार्ज होके नीचे जाता है मानसून के दिनों में, और उसको हम बाकी के दिनों में या मानसून के दिनों में भी पंप करके, पंपिंग करके सिंचाई करते हैं। तो पूरा देश हमारा मानसून के पर ही, पूरे देश में हमारी जो खेती है वो मानसून पर ही आधारित है।
जी।
तो ये मैं थोड़ा ऐड करना चाहता था।
जी।
इस, इस विषय पर हम आगे भी चर्चा करते रहेंगे।
जी बिल्कुल। डॉक्टर कुमार, आप कुछ कहना चाहेंगे?
इसमें मैं डॉक्टर सिंह के बातों को आगे बढ़ाना चाहूँगा।
हम्म हम्म। जी।
जैसे रथ साहब ने कहा कि करीबन अड़सठ सिक्सटी एट मिलियन हेक्टेयर सिंचित क्षेत्र है, तो इसको नेट इरिगेटेड है।
जी।
यदि हमको उसको ग्रास के टर्म में देखें तो ग्रास इरिगेटेड एरिया हमारे क्षेत्र का करीबन पंचानवे मिलियन हेक्टेयर है, लेकिन ग्रास हम क्रॉप्ड एरिया देखें तो वो करीबन 200 के आसपास है।
मिलियन
तो हम यदि ग्रास के टर्म में देखें तब ये जो आप 48 प्रतिशत कह रही थी वो अब बहुत क्लैरिटी के साथ आएगी कि ये बहुत बड़ा क्षेत्र है जो पूर्ण रूप से वर्षा
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
वर्षा से।
आधारित है।
जी बिल्कुल। तो ये तो बात हो गई कि हमारे यहाँ पर जल की बर्बादी हो रही है और साथ ही साथ यही बात निकल कर आई है कि पूरे हमारे देश में जो खेती है वो कहीं ना कहीं अगर हम बात करें वो वर्षा जल पर ही आधारित रहती है सिंचाई के लिए। बिल्कुल बढ़ते हैं आगे। विश्वेश्वर जी, आपसे जानना चाहेंगे कि आपका जो राष्ट्रीय वर्षा सिंचित क्षेत्र प्राधिकार है, ये मानसून के दौरान बरसने वाला जो पानी है उसको बचाने के लिए, उसको सहेज कर रखने के लिए क्या कदम उठा रहा है, किस तरह से सहायक हो रहा है, बताएं इसके बारे में।
देखिए, नेशनल रेनफेड एरिया अथॉरिटी जो है वो एक कृषि मंत्रालय का एक अंग है।
हम्म, हम्म।
ये जितना हमारा बहुत सारे कार्यक्रम जो department of agriculture cooperation, ministry of agriculture जो कार्यक्रम जो चलाते हैं कृषि उन्नति के लिए, जैसे आपका नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन है, जिनमें हॉर्टिकल्चर मिशन है, आपका प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना है, जितना सारे योजना है उसको कैसे फलदायक रूप से उसको कैसे इंटीग्रेशन करके रेनफेड एरिया में उसको उसका बेस्ट यूज किया जाएगा, उसका ऑप्टिमल यूज हो सकता है वो सारे प्रोग्राम का, वो हमारा लक्ष्य है। कैसे सुचारू पॉलिसी करना है, प्रोग्राम को कैसे प्रॉपर डिजाइन करना है, ये सारा जितना सारे योजना चल रहा है, जैसे आपका इवन लाइव स्टॉक का भी चल रहा है, आपका हॉर्टिकल्चर हो, ऑयल सीड हो, ऑयल पाम हो, बहुत सारे प्रोग्राम चल रहा है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
Not not only that one, even rural development का जो नारेगा, महात्मा गांधी रूरल एम्प्लॉयमेंट योजना है, even water shed management programme है, वो सारे प्रोग्राम में कैसे सही ढंग से उसको उपयोग किया जा सकता है, उसका बेस्ट बेनिफिट कैसे मिल सकता है, क्योंकि बहुत सारे प्रोग्राम अच्छे प्रोग्राम हैं, लेकिन उसका अगर प्रॉपर सीक्वेंस और टाइमिंग सही नहीं रहेगा, उसका सिंक्रोनाइजेशन नहीं होगा, इंटीग्रेशन नहीं होगा, उसका पूरा रिजल्ट नहीं मिल पा रहा है।
हम्म, हम्म, जी, जी। हम्म, हम्म। जी। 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 हम्म, हम्म, हम्म। जी बिल्कुल, ये तो बात हो गई कि आपका जो प्राधिकार है वो किस तरह से जल संरक्षण, वर्षा जल संरक्षण के लिए कार्यरत है। डॉक्टर अंबरीष कुमार, अब आपके पास आना चाहेंगे, आपसे जानना चाहेंगे कि जब हम जल संरक्षण की बात करते हैं तो पहाड़ी और मैदानी इलाकों के लिए चुनौतियां काफ़ी होती हैं, लोग काफ़ी इसका सामना करना करते हैं, तो क्या अलग-अलग होती हैं, कैसी चुनौतियां होती हैं, इसके बारे में बता दें।
हम्म, जल संरक्षण वास्तव में यह विज्ञान के साथ साथ परंपरागत तरीके से हमारे किसान भी कुछ नया नया आयाम जोड़ते रहते हैं और उनके द्वारा जो नई कार्य आती हैं उसको हम लोग स्टैंडर्डाइज करते हैं और एक बेहतर तरीके से उनके सामने फिर ले जाते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
जहाँ तक जल संरक्षण का बात है तो देखिए दो यहाँ पर हम लोग दो विरोधाभास में हैं। एक जगह तो अतिवृष्टि पानी जिसको हम ठीक से संचय नहीं कर पा रहे हैं, और दूसरा जो संचय का राष्ट्रीय स्तर पर या राज्य स्तर पर कार्यक्रम है वो कितना इफ़ेक्टिव है, इससे पता चलता है कि अभी भी अधिकतर एरिया बरानी खेती यानी वर्षा आधारित है।
हम्म हम्म जी। हम्म हम्म जी।
तो जहाँ तक संचय की बात करें, यदि हम सारे हमारे सिंचाई के जो परियोजनाएँ हैं वो पूर्ण कर लें और हर तरीके से जो हमारा प्लान है उसको कंप्लीट कर लें, उसके बाद भी हमारा करीबन 40 प्रतिशत क्षेत्रफल बरानी रहेगा, वर्षा आधारित रहेगा।
जी। जी बिल्कुल। हम्म हम्म
तो हम वर्षा जल संचय से बचने वाले नहीं हैं, वो हमेशा चलता रहेगा और वो खास करके खाद्यान्न के लिए भी बहुत ज़रूरी है।
जी।
आपने देखा होगा कि जो क्षेत्र बरानी क्षेत्र से वर्षा इरिगेटेड बन गए, वहाँ पर सिर्फ धान गेहूँ या गन्ना इस तरह के फसल आ गए, वहाँ से दिल तिलहन दलहन सब ख़त्म हो गए।
हम्म हम्म
तो इसलिए इसका एक अच्छा अनुपात अनुपात भी चाहिए कि कुछ बरानी भी हो और कुछ सिंचित भी हो।
जी।
अब बात आते हैं सिंचाई की जो आप कह रही थी, चुनौतियाँ।
जी बिल्कुल। कि चुनौतियाँ क्या-क्या होती हैं पहाड़ी और मैदानी इलाकों की अगर हम बात करते हैं तो।
तो पहाड़ी क्षेत्रों में देखें तो ढाल बहुत अधिक है, अनस्टेबिलिटी होती है, मिट्टी का कटाव बहुत अधिक होता है।
जी।
और एक नमूना के तौर पर हम उत्तरा उत्तराखंड राज्य को ही ले लें तो उसका 10 से 12 प्रतिशत सिंचित क्षेत्र हैं जो नदी नालों के घाटियों तक ही सीमित हैं, वैलियों तक ही सीमित हैं। तो बाकी आपका क्षेत्र 90 प्रतिशत सारे वर्षा आधारित है।
हम्म हम्म
खेती का जो अधिकतर एरिया है वो मध्य ढाल में है, तो वहाँ पर बिना संचय का तो काम चल ही नहीं सकता, स्रोत वही वर्षा की पानी है। तो वहाँ पर आप सीढ़ीदार खेत देखी होंगी, हमारे किसान भाई बहुत अच्छा वहाँ पर खेती करते हैं। और ख़ास करके पर्वतीय क्षेत्र आपके नॉर्थ वेस्ट का पार्ट जो है, उत्तरांचल, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर, इस क्षेत्र में सीढ़ीदार खेतों में अक्सर देखने में मिलता है कि वो बाहर की तरफ ढाल है, तो जो भी वर्षा होती है वो मिट्टी के कटाव भी करती है और साथ में सारी पानी बह जाती है। जैसे जैसे मिट्टी का कटाव होगा उससे क्या होता है कि जो मृदा का संगठन है उसमें सैंड भी है, सिल्ट भी है, क्ले भी है। तो सबसे पहले सिल्ट और क्ले वहाँ से उसका कटाव होता है, वो बह के नीचे चला जाता है, बचा वहाँ पर सैंड।
जी। हम्म हम्म
सैंड जो है खास करके आप सैंड, बालू और रेत जो है वो वर्षा जल को सोखता नहीं है,
हम्म।
नीचे चलो।
वह शोषित नहीं करता। जो शोषित करने वाले और सोखने वाले पार्टिकल्स थे वो तो चले गए।
जी।
इससे क्या होता है कि ज़मीन के अंदर नमी नहीं बन पाती है और बार बार सिंचाई की आवश्यकता होती है। तो यदि मिट्टी का कटाव हो रहा है तो पानी की आवश्यकता भी आपकी बढ़ती जा रही है।
जी। जी।
तो इसको देखते हुए हमें अपने खेतों को सुदृढ़ करना होगा जिसमें अधिक से अधिक वर्षा जल संचय हो, यानी खेत का पानी खेत में, जो आप अभी प्रधानमंत्री सिंचाई योजना की बात कर रहे थे उसमें भी एक बहुत बड़ा पहलू है इसमें कि इस पर काम किया जाए।
जी। जी जी। हम्म हम्म। जी।
तो वहाँ पर उन जो सीढ़ीदार खेत हैं उन खेतों पर जो पानी बह बह जाता है उसके किनारे शोल्डर बंड किसान बनाते हैं, जो हमारा संस्थान भी इन क्षेत्रों में बहुत काम किया है।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जो कुछ मॉडल आदर्श वाटर शेड में भी काम किए गए, वहाँ पर उस तरह के नमूना बनाया गया, दिखाया गया, उसके इम्पैक्ट को भी वहाँ के जो लाइन डिपार्टमेंट है उनको बताया गया।
जी। हम्म हम्म। जी।
तो उसका चारों तरफ फैलाव तो हो रहा है, लेकिन जो उसका भी मॉनिटरिंग इवेल्युएशन साथ साथ चल रहा है, जो रथ साहब ने कहा, और उसमें जो कमियां आ रही हैं हम लोग उसको भी ठीक करते जा रहे हैं।
जी बिल्कुल। हम्म हम्म। उसकी जी बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। और क्या-क्या कदम उठाए जा रहे हैं आपके संस्थान के द्वारा, इसके बारे में डॉक्टर कुमार हम आपसे जानेंगे। अभी हम बढ़ते हैं आगे और डॉक्टर रविंद्र कौर आपके पास आना चाहेंगे। अभी हमने बात की कि पहाड़ी क्षेत्रों की और साथ ही साथ मैदानी इलाकों में अलग-अलग तरह की चुनौतियां आती हैं जब बात आती है जल संरक्षण की या फिर कहें कि वर्षा जल संरक्षण की। अगर हम रुख करें अब शहरी क्षेत्रों का, तो अब वर्षा जल संरक्षण के लिए शहरी क्षेत्रों में भी काफी सक्रियता बढ़ी है, लोग इसकी तरफ जागरूक हो रहे हैं, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, जहाँ तक कि मैदानी इलाकों का सवाल है, अगर आपका तात्पर्य शहरी इलाकों से मैदानी इलाकों की तरफ है, तो मैदानी इलाकों की चुनौतियाँ पहाड़ी इलाकों से बिल्कुल अलग होती हैं। जैसा कि अमरीश जी ने कहा कि पहाड़ी इलाकों में मिट्टी कटाव पानी के ज़रिए ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, because उस उससे आपके जो न्यूट्रिएंट लॉस भी बढ़ जाता है। अगर हम मैदानी इलाकों में देखें तो मैदानी इलाकों में जो आपका जल का बहाव अधिक होने के कारण रन ऑफ जिसे हम कहते हैं, रन ऑफ लॉसेस को बचाने का ज़्यादा कोशिशें की जाती हैं।
जी।
जैसे कि पहाड़ी इलाकों में आप कंटूर और वो जो सीढ़ीदार खेती करते हैं, आप मैदानी इलाकों में आपको बंडिंग पे ज़्यादा जोर देना पड़ता है कि किस प्रकार से कौन सी फसल हमने लगाई है, उसकी क्या जड़ क्षेत्र है, उस जड़ क्षेत्र को मद्देनज़र रखते हुए बंड का कितना हाइट होना चाहिए, वो सब तय किया जाता है।
जी।
और अगर आप बारानी रेगिस्तान के इलाके की तरफ चले जाएंगे तो आपको नज़र आएगा कि खेत का जो डायमेंशन है वो छोटे-छोटे खेत होते हैं और बारंबार उनमें बंड बनाया जाता है ताकि ताकि अधिक से अधिक पानी का संचय किया जाए।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
जैसे कि कहा खेत का पानी खेत में ही रहे और मिट्टी का भी कटाव ना हो, कटाव भी कम हो।
जी, ताकि मिट्टी की जो नमी है वो बनी रहे और कटाव भी ना हो और फसल भी अच्छी बनी रहे।
जी जी जी।
बिल्कुल, ये तमाम जो कार्य हैं वो किए जा रहे हैं। अगर हम शहरी क्षेत्रों की बात करें, वहाँ पर वर्षा जल संरक्षण के लिए और जो हमारे मैदानी इलाके हैं खासतौर पर वहाँ के लिए।
जी।
बिल्कुल, इसी के साथ अभी फिलहाल वक्त हो चला है विचार विमर्श में एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी जारी रहेगा हमारा विचार विमर्श सहेजे इस बरसात को। आप बने रहिए Doordarshan के साथ पर।
महका महका घर आंगन, हरियाली से खिलेगा तन मन। छत पर छोटी सी बगिया, जरूरत भी पूरी, शौक भी पूरा। देखिए छत पर बागवानी, शनिवार सुबह नौ बजे।
ब्रेक के बाद Doordarshan किसान पर आपका फिर से स्वागत है। आज हम विचार विमर्श कर रहे हैं कैसे सहेजे इस बरसात को। तो विचार विमर्श का दूसरा दौर शुरू करने से पहले आइए हम नजर डाल लेते हैं हमारी एक और खास रिपोर्ट पर।
देश के 127 कृषि जलवायु प्रदेशों में से तिहत्तर क्षेत्र मोटे तौर पर वर्षा सिंचित क्षेत्र में आते हैं। देश में होने वाला खाद्य उपज का करीब 55 प्रतिशत सिंचित भूमि में होता है, जबकि वर्षा सिंचित भूमि का इसमें योगदान 45 प्रतिशत ही है। बरसात के पानी पर निर्भर फसल इस बात पर निर्भर करती है कि मिट्टी में नमी कितनी कुशलता से संरक्षित की गई है या बचे हुए पानी का किस तरीके से संचयन या प्रबंधन किया गया है। बदल रही जलवायु के परिदृश्य में कम बारिश में कृषि को अधिक पैदावार की क्षमता बनाए रखने के लिए ये एक अनिवार्य विकल्प है। कृषि जल प्रबंधन में सुधार की दिशा में जोर देने के लिए बड़े तरह के बदलावों की जरूरत है। अभी जो तौर तरीके प्रचलित हैं, उनमें मामूली बदलाव प्रति हेक्टेयर अधिक उपज के पर्याप्त नहीं समझे जाते। हमें इनमें आमूलचूल परिवर्तन करना होगा। साल 2022 तक किसानों की आमदनी को दुगना करने का नजरिया तभी हकीकत से वाबस्ता हो सकता है, जब मौजूदा तौर तरीकों की दक्षता में वृद्धि की जाए। हमें यह ध्यान रखना होगा कि देश के बारिश के पानी पर निर्भर इन इलाकों में बारिश का वितरण एक समान नहीं है। कई इलाके ऐसे हैं जहां सालाना बारिश का औसत 500 मिलीमीटर से कम है, तो कुछ इलाके ऐसे भी हैं जहां ये आंकड़ा 1000 मिलीलीटर से अधिक का है। जाहिर है कि वितरण के एक से ना रहने से एक ही तरह के उपाय नहीं अपनाए जा सकते। हमें बारिश के औसत के हिसाब से पानी बचाने की तरकीबों पर अमल करना होगा।
इसके अलावा हमें वाटर बजटिंग, क्रॉप अलाइनमेंट, पानी के पुनर्चक्रण और कम पानी देने वाली फसलों पर ध्यान देना होगा। सबसे बड़ी बात यह है कि पानी बचाने का काम सामुदायिक मदद से कहीं अधिक अच्छे तरीके से हो सकता है। इसके साथ ही उपयोग किए जा चुके पानी को शोधित कर कृषि कार्यों में लाया जा सकता है। शहरी क्षेत्रों में ये बागवानी के लिए जीवनदायक बन सकता है।
तो अभी आपने हमारी एक खास रिपोर्ट देखी। हम सभी जानते हैं कि खेती के लिए पानी किसी प्राण या वायु से कम नहीं है, पर बरसात का पानी ज्यादातर जगह पर बहकर बर्बाद हो जाता है। तो किसान इस पानी को कैसे सहेजे, इसके लिए किस तरह की कोशिशें हो रही हैं? विश्वेश्वर रथ जी, आप इसके बारे में क्या बताना चाहेंगे?
देखिए, हमारे देश में करीब एवरेज रेनफॉल जो है ग्यारह सौ एम एम के आसपास है। इसमें करीब चार हज़ार बिलियन क्यूबिक मीटर का पानी आता है देश में। इसमें 1800 एम एम, अठारह सौ बिलियन क्यूबिक मीटर हमारा रन ऑफ आता है, जिसमें से 1160 बिलियन क्यूबिक मीटर यूज हो सकता है। अभी हम इसमें से करीब 650 बीसीएम करीब करीब यूज कर रहे हैं। इसका मतलब अभी भी 30 परसेंट, जो 30 परसेंट तो नदी नालों में जाना चाहिए क्योंकि उसका एनवायरमेंटल रिक्वायरमेंट है, बाकी तीस तो तीस चालीस परसेंट अभी भी वेस्ट जा रहा है, जिसको हम अब संरक्षण कर सकते हैं, जिसका बर्बादी हो क्या जी बहुत ज़रूरी है।
जी, जिसकी बर्बादी हो रही है, लेकिन अब उसका संरक्षण किया जाना बेहद जरूरी भी है। जी।
लेकिन मेन भी जो है ये बड़े बड़े डैम तो आजकल तो अब लैंड एक्विजिशन का समस्या है एंड बहुत सारे सोशल फैक्टर्स है, एनवायरमेंटल फैक्टर्स है, बड़े बड़े डैम तो हो ही नहीं सकता है।
हम्म
जैसे हमारा सिंह साहब, डॉक्टर सिंह साहब ने बताया कि वहाँ पे अभी हमारा मैक्सिमम 140 मिलियन हेक्टेयर तक ग्रॉस इरिगेटेड एरिया हो सकता है, तो बरानी क्षेत्र तो रहेगा रहेगा।
हम्म जी।
तो ये जो रनअप हम रोक सकते हैं, संरक्षण कर सकते हैं रेनफेड एरिया में, छोटे छोटे तालाब, दूसरा संरक्षण माध्यम फील्ड के अंदर जैसे आपका रीज फॉरो मेथड है, ब्रॉडबेड एंड फॉरो मेथड से, स्ट्रिप Farming है, अब कैसे ऑर्गेनिक कंटेंट सॉइल में बढ़ाया जाए, जैसे जो हमारा रेसिड्यू, जो प्लांट रेसिड्यू कैसे सॉइल के अंदर इनकॉर्पोरेट किया जाए जो मॉइस्चर कंजर्व कर सकता है, ये सारे प्रावधान कैसे हो सकता है जैसे जल को ज़्यादा से ज़्यादा संरक्षण किया जाए, ये सारे रेनफेड एरिया में हो सकता है।
जी। हम्म हम्म जी।
इसीलिए प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना जो हम लागू किया गया है जब चार पाँच साल पहले चौदह पंद्रह में जो बहुत सारे जल संबंधी प्रोग्राम चल रहा था, जैसे वाटर रिसोर्स मंत्रालय इरिगेशन प्रोग्राम चल रहा चला रहे थे।
हम्म जी। जी, इसी के बारे में आपसे अगला भी सवाल मैं यही पूछना चाहती थी कि अगर जो हमारी एक फसली खेती है उसे दो या फिर बहुफसली खेती करना हो और साथ ही साथ वर्षा जल संरक्षण के लिए कार्य योजनाएं क्या-क्या बनाई गई हैं, इसके बारे में आप बता रहे थे, आप जारी रख सकते हैं।
जैसे इसीलिए एक्चुअली पहले जो हमारा जितना प्रोग्राम वाटर रिलेटेड प्रोग्राम चल रहा था, बहुत सारे मंत्रालय चला रहे थे अलग अलग ढंग से।
हम्म
जैसे इरिगेशन वाटर रिसोर्स मंत्रालय एक्सेलरेटेड इरिगेशन बेनिफिट प्रोग्राम चला रहे थे, वहाँ कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम था, माइनर इरिगेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम था, रूरल डेवलपमेंट वाटरशेड प्रोग्राम चल रहा चला रहे थे। हमारे मंत्रालय में मोस्टली कैसे पावर ड्रॉप मोर कर पानी को कैसे बेस्ट यूज किया जाए, सर Agriculture मंत्रालय उसको कर रहे थे।
इसलिए प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना जो आया है उसमें सारे प्रोग्राम को समन्वय किया गया है। जहाँ सोर्स होगा वो कैसे पानी जाके पहुँचेगा हर खेत को पानी, इसलिए कमांड एरिया डेवलपमेंट को जोर दिया गया है। वाटर शेड रेनफेड एरिया में कैसे पानी को क्रिएट किया, संचय किया जाए, उसमें छोटा-छोटा तालाब, वो चेक डैम और बाकी in situ moisture conservation measures कैसे किया जाए उसके लिए किया गया है। जो मेन समस्या जो है रेनफेड एरिया में जितना पानी रहता है छोटा-छोटा तालाब, क्योंकि यहाँ तो खेती का साइज बहुत छोटा है, Farmer तो बड़े खेत बड़े तालाब तो नहीं कर सकता है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
छोटा तालाब में जितना पानी रहता है अगर वो नॉर्मल वे में इरिगेट करता है वो तो एक दो इरिगेशन में ख़त्म हो जाएगा। सपोज पंद्रह बीस दिन सूखा हो गया, ड्राई स्पेल हो गया, वो पानी फिर जो हालत वही हालत रहेगा, उसके इवन तालाब होते हुए भी उसका क्रॉप डैमेज हो जाएगा।
जी।
तो वहाँ जो जितना पानी है उसको कैसे सही ढंग से यूज किया जाए, more precision use drip sprinkler के माध्यम से हो या अनफार्म वाटर रीज फॉरो मेथड में हो या सही क्रॉप क्रॉप का समन्वय कैसे हो, वो सारे के लिए उसके लिए हम लोग प्रोग्राम में ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
इसलिए पर ड्रॉप मोर क्रॉप जो हमारा प्रोग्राम चल रहा है कृषि मंत्रालय के अंतर्गत, उसमें जो तालाब के साथ साथ उसको कैसे बेस्ट यूज हो सकता है, चाहे ड्रिप हो, स्प्रिंकलर हो, अनफार्म वाटर मैनेजमेंट हो, क्रॉप अलाइनमेंट हो, इसी के लिए ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है, सो that rainfed area में जितना भी पानी वो संचय हो रहा है उसका मैक्सिमम यूटिलिटी हो सकता है।
हम्म, हम्म। तो ये तमाम कदम जो हैं वो उठाए जा रहे हैं ताकि हमारे किसानों को वर्षा जल संचयन करने में काफ़ी मदद मिल सके और साथ ही साथ पानी की कमी के चलते उनकी फसलों को कोई नुकसान ना हो और उनकी खेतों की जो मिट्टी है उसमें भी नरमी लगातार बरकरार बनी रहे। बिल्कुल बढ़ते हैं आगे। डॉक्टर अंबरीष कुमार आपके पास आना चाहेंगे। भारतीय मृदा एवं जल संरक्षण संस्थान की अगर हम बात करें तो यहाँ इस संस्थान ने बरसाती पानी को सहेजने के लिए कई तरह के जो तौर तरीके हैं वो ईजाद किए हैं। अगर हम बात करें इन तौर तरीकों की जानकारी हमारे किसानों को है कि नहीं, तो कैसे आप उन तक जानकारियां पहुंचा रहे हैं, इसके बारे में बता दें।
हम हम लोग, हमारा संस्थान खास करके मृदा जल संरक्षण के जितने भी कार्यक्रम हैं उसको पुरजोर तरीके से किसानों के खेत तक डिफरेंट जो कार्यक्रम हैं, मेरा गांव मेरा गौरव है, टीएसपी कार्यक्रम है, ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी है। इसके अलावा हमारे संस्थान के कुल आठ केंद्र हैं पूरे क्षेत्र में, विभिन्न एग्रो क्लाइमेटिक जोन के हिसाब से बने हुए हैं।
जी।
वहाँ पर भी हम लोग ग्रास रूट तक पहुँच रहे हैं।
हम्म, हम्म।
जहाँ तक मृदा एवं जल संरक्षण की बात है, उसको देखा जाए तो हमारा जल संचय सबसे आसान तरीका होता है पॉन्ड बनाना, फार्म पॉन्ड बनाना। और फार्म पॉन्ड का पानी उनके खेत से ही आता है किसान के, तो जो रनअप होता है उसको हम इकट्ठा करते हैं और इकट्ठा करके फिर जब ड्राई स्पेल्स आते हैं, सूखे वाले दौर आते हैं, यहाँ तक कि बरसात में भी, बरसात में भी आप ये मान के नहीं चल सकते कि हमारा पूरा सिंच पानी मिल रहा है।
जी। हम्म, हम्म। जी।
आजकल जो मौसमी परिवर्तन है इसका भी प्रभाव आप देख ही रहे हैं।
हम्म, हम्म।
तो तो ऐसे छोटे-छोटे जो ड्राई स्पेल्स होते हैं उस समय जो संचय पानी है उसको आप सिंचाई कर सकते हैं।
जी, काफी असर देखने को मिल रहा है। हम्म, हम्म।
अब यही सबसे बड़ा जो समस्या है कि हम पानी इकट्ठा करके फिर जब खेतों तक पहुंचाते हैं तो उसमें बहुत बड़ा हास हो जाता है, लॉस होता है जो कन्वेंस सिस्टम में।
जी।
ये ये समस्या इरिगेटेड क्षेत्र में भी है। नहर से पानी खेतों तक पहुंचता है तो करीबन 50 प्रतिशत जल का हास वो उस पार्ट में होता है जो छोटे छोटे नाले, जो वाटर कोर्सेज हैं और खेत में जो हमारे इरिगेशन मेथड्स हैं, इसके फॉल्टी होने के कारण 50 प्रतिशत हमारा पानी नष्ट हो जाता है।
उसकी बर्बादी हो जाती है। जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी।
यदि इस 50 परसेंट पानी को हम रोक लें तो बहुत बड़ा क्षेत्र को हम सिंचित बना सकते हैं। तो इस
जी, तो इसके बचाव की भी काफी जरूरत है।
इस एक आंकड़ा मैं बताना चाहूँगा इस माध्यम से।
जी। जी, जी।
जी।
हमारा देश में करीब जित छः महीने पहले बताया था 650 बीसीएम का हम पानी यूज़ कर सक करते हैं।
जी।
तो टोटल खेती को अगर आप माने जाएंगे तो 140 मिलियन हेक्टेयर जो हमारा खेती है, उसको अगर बारिश का पानी और हमारा जितना इरिगेट इरिगेशन ग्राउंड वाटर को मिला के सारे पानी को मिला के हम देखें तो एक साल में करीब 140 से 150 सेंटीमीटर पर हेक्टेयर हम पानी खर्चा करते हैं।
जी।
जो डेवलप्ड कंट्री में, डेवलपिंग कंट्री में, कुछ कंट्री में 90 से 100 तक नहीं जाता। इसलिए जो हमारा अमृत साहब जो बता रहे थे, तो हमारा एफिशिएंसी बहुत लो है।
हम्म।
उसमें not only rainfed area, irrigated area में तो हम अभी 35 टू 40 परसेंट एफिशिएंसी में जा रहे हैं। इवन रेनफेड एरिया में भी, भी हम कैसे क्रॉप प्रोडक्टिविटी, वाटर प्रोडक्टिविटी, आजकल वाटर प्रोडक्टिविटी पर वाटर कितना हम प्रोडक्शन ला सकते हैं, उसको कैसे बढ़ाया जाए, उसके लिए बहुत सारे कदम ले रहे हैं सरकार, लेकिन बहुत भी चैलेंजिंग चैलेंजेस है उसको, और हम we have to take up lot of measures for that one.
जी। उठाए जा रहे हैं। जी। हम्म, हम्म। हमें काफी कदम उठाने की जरूरत है।
तो इस
बिल्कुल डॉक्टर कुमार, आप क्या कहेंगे?
तो इसी में मैं जोड़ना चाह रहा था कि एक छोटा सा हम लोग शोध अध्ययन किए वहाँ देहरादून के पास, तो जो स्रोत था उससे पानी को टेप किया करीबन चार किलोमीटर डिस्टेंस पर।
हम्म, हम्म। जी।
वो जो सिंचाई का जो वहाँ पर पद्धति तरीका है, गुल इरिगेशन सिस्टम है, वो कच्चे नालियाँ हैं या पक्के नालियाँ हैं, उनसे 35 से 40 परसेंट पानी निकल जाता है, नष्ट हो जाता है।
हम्म, हम्म।
उसको पाइपलाइन के माध्यम से पहाड़ी रास्तों से लाया और करीबन 25 हेक्टेयर एरिया को सिंचित किया।
जी।
कॉस्ट टोटल आई करीबन पच्चीस हज़ार रुपये पर हेक्टेयर आया जो हम पीवीसी पाइपलाइन को वहाँ पर बिछाए खेतों में। लेकिन ओवरऑल यदि देखें तो करीबन एक लाख आया। यदि हम सिंचाई का कोई भी मध्यम स्तर का परियोजना चलाते हैं तो डेढ़ से दो लाख के तक पहुँच जाता है।
जी।
यहाँ पर मेरा कहना है कि जो 25 हेक्टेयर डेवलप किया गया है, प्रति 1.5 हेक्टेयर एक आउटलेट दिया गया है। जैसे घरों में पानी की सप्लाई सिस्टम है, उस तरह खेतों पर सप्लाई सिस्टम दिया गया है।
हम्म, हम्म। जी।
और हर हर डेढ़ हेक्टेयर पर एक टेप है, टेप में कंट्रोल वाल्व लगा हुआ है, मैकेनिज्म सिस्टम पूरा बनाया हुआ है, वहाँ पर एक एसोसिएशन बनाया गया है, वो एसोसिएशन वाटर को कंट्रोल करता है, वो अपना एम्प्लॉयमेंट जनरेट भी कर रहे हैं।
जी।
तो वह 25 हेक्टेयर में जो सिंचित क्षेत्र डेवलप किया गया है, उसकी क्रॉपिंग पैटर्न आप प्रोडक्शन की बात जो कर रही थी, अपने आप चेंज हो गया उसके बाद।
जी।
तो यदि हम रिसोर्स पहुंचा देते हैं काश्तकार के पास, तो वह इतना सक्षम है कि वह आसानी से अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा लेता है और इनकम भी जनरेट कर लेता है।
हम्म, हम्म। जी।
बहुत सारे जो पहलू Agriculture से जुड़े हुए हैं।
तो हम कुल मिलाकर कह सकते हैं कि किसानों को आपके इन जो प्रयास हैं उनसे काफ़ी लाभ मिल रहा है।
जी।
जी बिल्कुल, काफ़ी लाभान्वित हो रहे हैं हमारे किसान जो वर्षा जल संचयन के लिए भारतीय मृदा एवं जल संरक्षण संस्थान के द्वारा जो कदम उठाए जा रहे हैं। बढ़ते हैं आगे और डॉक्टर रविंद्र कौर आपके पास आना चाहेंगे, आपसे जानना चाहेंगे कि आपने कई तरह की जो प्रौद्योगिकियां हैं वो विकसित की हैं, उनके बारे में आप यहाँ पर हमें विस्तार से बता दें।
देखिए, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान के जल प्रौद्योगिकी केंद्र, जिसका मुख्य उद्देश्य न केवल बारानी इलाकों में वाटर मैनेजमेंट करना, बल्कि जो इरिगेटेड एरियाज़ और ना केवल फील्ड बट वाटरशेड के कम कंप्लीट के ऊपर वाटर मैनेजमेंट करने का मुख्य उद्देश्य है। इसके अलावा जहाँ अगर मैं पहले बात तकनीकों की करूँ कि देखिए, जैसा कि शुरुआत में ही हमने कहा कि देश का तकरीबन साठ प्रतिशत एरिया बारानी है और वर्षा आधारित है।
जी।
तो अगर हम उसी इलाके की ये तकनीकों की बात करें तो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ने शुरुआती तौर से ही काफ़ी ऐसी टेक्नोलॉजी जैसे कि rain water recharge, ground water recharge wells, water harvesting systems और बंडिंग, क्रॉपिंग सिस्टम, ये सब चीज़ों का काफ़ी इन, इन टेक्नोलॉजीज़ को स्टैंडर्डाइज़ किया। इसके अलावा यहाँ पर प्रिसीशन Farming डेवलपमेंट सेंटर भी है, जिसके माध्यम से सालाना कई प्रकार की ट्रेनिंग्स दी जाती हैं किसानों को और उनको स्पष्ट रूप से दिखाया जाता है कि किस प्रकार से ड्रिप के प्रयोग से और स्प्रिंकलर के प्रयोग से कितना किस तरह से विभिन्न क्रॉप्स और क्रॉपिंग सिस्टम्स में पानी का संरक्षण किया जा सकता है।
जी। जी।
इसके अलावा हमारे संस्थान ने एक centre for protected cultivation technology भी है, जो कि इंडो इजराइल प्रोजेक्ट भी के नाम से भी प्रसिद्ध है। उसमें किस प्रकार से आ, कम से कम पानी आ, पानी को बचाते हुए प्लास्टिक और नेट हाउसेस के अंदर और माइक्रो इरिगेशन और ड्रिप इरिगेशन के सं, संयोजन से किस प्रकार से ज़्यादा से ज़्यादा फसल का उत्पादन किया जा सकता है, ये सब तकनीकों का इजाद किया गया है।
जी बिल्कुल।
इसके अलावा अभी हाल ही में जैसा कि आप जानते हैं कि वर्षा के दिनों में, जैसा कि अभी आजकल की भी रिपोर्ट है कि किस प्रकार से अधिक वर्षा हो होने के कारण जो शिमला में एक पर्टिकुलर रिवर है वो किस प्रकार से पूरा गंदा पानी लेकर निचले इलाकों की तरफ जा रही है, जिसमें प्लास्टिक की मात्रा ज़्यादा है। तो आगे अगर मैं आंकड़ों में बताऊं कि एक लीटर अपशिष्ट जल को से आप आठ लीटर स्वच्छ जल को प्रदूषित कर सकते हैं। तो एक लीटर अपशिष्ट जल आठ लीटर साफ जल को प्रदूषित करने की क्षमता रखता है। इसलिए वर्षा के दिनों में अपशिष्ट जल का भी संयोज संयोजन और उसका मैनेजमेंट करना उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना कि वर्षा का मैनेजमेंट करना है।
जी बिल्कुल, तो अपशिष्ट जल की शुद्धि करना भी बहुत
शुद्धि करना। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ने एक कॉम्बो सिस्टम भी ईजाद किया है, जो कि वर्षा के दिनों में ना केवल वर्षा का पानी का संचय करता है, बल्कि जब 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 वर्षा रेन स्पेल नहीं होता है या वर्षा की ऋतु ख़त्म हो जाती है और वर्षा बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, तो तब तब उन दिनों में किस प्रकार से गंदे पानी का उसके अंदर संयोजन करके उसको ट्रीटमेंट करके उसका भी संचय किया जा सके, इस प्रकार से शुद्धि करके।
जी। हम्म हम्म। जी। जी। जी बिल्कुल, उसकी शुद्धि करके संचय किया जा सकता है। बिल्कुल डॉक्टर कौर, आपसे ये जानना चाहेंगे कि अभी आपने तमाम प्रौद्योगिकियों के बारे में बताया जो आपने विकसित की हैं, आपके संस्थान ने विकसित की हैं।
तो इस प्रकार से
आपसे जानना चाहेंगे कि अगर इन प्रौद्योगिकियों की जानकारी किसानों तक पहुंचाने के लिए आप लोग क्या कदम उठा रहे हैं, उठाते हैं और कितने अभी तक किसान जो हैं इनका लाभ ले सके हैं?
देखिए, जल प्रौद्योगिकी केंद्र का एक बहुत इम्पोर्टेंट लक्ष्य ये भी है कि किसानों तक इन तकनीकों को पहुंचाना, जिसके लिए लगातार हम सालाना कई ट्रेनिंग्स करते हैं।
हम्म, हम्म।
और इन ट्रेनिंग्स में ना केवल हमारे वैज्ञानिक गण उनके खेतों में और उनके गाँव में जाके उनको ट्रेन करते हैं, बल्कि सामूहिक रूप से किसानों को जल प्रौद्योगिकी केंद्र के केंद्र में लाकर उनको विभिन्न तकनीकों से भी अवगत किया जाता है।
जी बिल्कुल। डॉक्टर सिंह, अब आपके पास आना चाहूँगी, आपसे जानना चाहूँगी कि आपका जो जल तकनीकी केंद्र है, इसने भी कई, इसने जैसे अभी डॉक्टर कौर ने भी बताया, कई प्रौद्योगिकियां विकसित की हैं, वो किसानों तक पहुंचाने के लिए और क्या-क्या कदम उठाए जा रहे हैं, इसके बारे में बताएं।
जल प्रौद्योगिकी केंद्र शुरू से ही प्रशिक्षण पर काफ़ी जोर देता रहा है, जब से बना है 1969 या 70 से, सन 70 के दशक से ही।
जी। हम्म, हम्म।
और कृषक प्रशिक्षण जो रहा है एक हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण कदम रहा है वाटर टेक्नोलॉजी सेंटर का, जल प्रौद्योगिकी केंद्र का। और इसमें जैसा अभी मैडम ने बताया कि तमाम दूर दूर से किसानों को हम अपने सेंटर पर भी लाते हैं। इसके पहले करीब तीन चार साल, पाँच साल पहले हमारी एक और स्कीम चल रही थी जो योजना आयोग उस समय था, उसके माध्यम से चल रही थी, जिसमें हम गांव-गांव में भी जाके किसानों को प्रशिक्षण देते थे। और ऐसे मतलब इस योजना के तहत हमने तमाम गाँवों में, तमाम गाँवों में दिल्ली के आसपास इधर जितना भी एनसीआर कहते हैं जिसे, या उससे दूर भी जाकर हम प्रशिक्षण देते रहे हैं। इसके अलावा जल प्रौद्योगिकी केंद्र सीधे तौर पर जो, जो, जो अधिकारीगण या जो इंजीनियर्स हैं या जो ऑफिसर्स हैं जो, जो इम्प्लीमेंटिंग एजेंसीज में काम करते हैं राज्य सरकारों में, उनको भी प्रशिक्षण देता रहा है और अभी भी देते रहे हैं।
जी बिल्कुल, आपसे ये जानना चाहूँगी डॉक्टर सिंह, क्या आप लोग लोग किसानों तक पहुंचकर वहां प्रशिक्षण देते हैं या फिर किसान आपके केंद्र में आकर आपको संपर्क कर सकते हैं, और अगर कर सकते हैं तो क्या उसका माध्यम है?
हम दोनों दोनों करते हैं।
दोनों ही चीज़ें।
हम्म, हम्म।
किसान भी काफ़ी आने लग गए हैं और हम भी किसानों तक पहुंच रहे हैं।
जी।
और हम अपने तमाम परियोजनाओं के तहत हम अपने दिल्ली के आसपास ही नहीं, अब तो हम पश्चिम बंगाल तक पहुंच चुके हैं। हमारी जो एक प्रोजेक्ट चल रही है वहाँ हम सुंदरबंस एरिया में भी काम कर रहे हैं।
जी। हम्म, हम्म।
रामकृष्ण मिशन का आश्रम का जो के बी के है उनके माध्यम से, गया जो बिहार है वहाँ पर भी हम काम कर रहे हैं अपने एक एन जी ओ के माध्यम से।
जी। जी। जी, आपसे जानना चाहेंगे, जैसे कोई किसान है वो जानकारी लेना चाहता है, प्रशिक्षण प्राप्त करना चाहता है, तो वो आपसे कैसे संपर्क कर सकता है, क्या-क्या माध्यम हो सकते हैं उसके?
और अब तो बहुत से माध्यम हैं, आपके माध्यम से तो कर ही सकते हैं और सीधे तौर से हमारे मोबाइल नंबर सबको उपलब्ध होते हैं।
जी। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
हमारे यहाँ एक सेल काम कर रहा है, एटिक सेंटर है आईएआरआई में, उसके माध्यम से तमाम किसानों के कॉल वो नंबर वहाँ से ले लेते हैं। और अभी मैं एक और बताना चाहूँगा जिस पर आपने बहुत पहले चर्चा करी थी डॉक्टर अंबरीष कुमार से, पहाड़ी क्षेत्रों में जल प्रबंधन का।
जी।
ये बहुत ही मुश्किल काम होता है। पहाड़ी क्षेत्र तमाम ऐसे पहाड़ी क्षेत्र हैं, इनफैक्ट जो वास्तविकता ये है कि तमाम हमारे मैदानी क्षेत्रों में ज़्यादातर पानी का हिस्सा पहाड़ी क्षेत्रों से ही आता है और पहाड़ के लोग खुद पानी के लिए काफ़ी परेशान होते हैं।
हम्म, हम्म।
और पहाड़ी क्षेत्रों की जो एक ख़ास बात ये होती है कि वहाँ पर जो मिट्टी की जो गहराई होती है बहुत कम होती है, ज़्यादा से ज़्यादा एक मीटर डेढ़ मीटर होती है।
जी।
तो वहाँ पर इन सिटू रिटेंशन की भी गुंजाइश बहुत कम होती है, एक मीटर, और वो भी ज़्यादातर सॉइल काफ़ी पोरस होती है, इन्फिल्ट्रेशन रेट उसका बहुत ज़्यादा होता है, रिसाव की दर बहुत ज़्यादा होती है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो तमाम जो बारिश होता है वो नीचे जाता है, फिर एक डेढ़ मीटर नीचे चट्टानें होती हैं, उसके माध्यम से नीचे बह के चला जाता है।
हम्म, हम्म। जी। जी बिल्कुल।
तो ऐसे क्षेत्रों में जो होता है, हम जिसे बोलते हैं ज़मीन के अंदर बांध बनाते हैं, छोटी छोटी स्ट्रीम होती है ना, वो सब सरफेस डाइक बोलते हैं, वो डाइक्स बना के और छोटे छोटे एरिया उनके जरिए, हाँ बिल्कुल जी जी।
जी। उनके जरिए भी जो है संरक्षण कर सकते हैं बड़ी ही आसानी से। बिल्कुल। तो देखिए, जल प्रौद्योगिकी केंद्र जो है वो कैसे प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित करता है और आप भी उससे लाभ ले सकते हैं, संपर्क आपको कैसे करना है इसके बारे में अभी आपने जान लिया। और इसी के साथ अभी हमारे कार्यक्रम में वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी जारी रहेगा विचार विमर्श सहेजे इस बरसात को। आप बने रहिए दूरदर्शन किसान पर।
जहां दिग्गज दौड़ाते हैं अपना दिमाग, ढूंढते हैं सामयिक सवालों के जवाब, खेती किसानी के मुद्दों पर मंथन का मंच।
देखिए वाद संवाद हर शनिवार सुबह 11 बजे।
ब्रेक के बाद दूरदर्शन किसान पर आपका फिर से स्वागत है। आज हम विचार विमर्श कर रहे हैं कैसे सहेजे बरसात के पानी को। तो विचार विमर्श का अंतिम दौर शुरू करते हैं। डॉक्टर रविंद्र कौर, सबसे पहले अब आपके पास मैं आना चाहूंगी। आप भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की निदेशक भी रही हैं और साथ ही साथ देश की शीर्ष महिला कृषि वैज्ञानिक भी। तो वर्षा जल संरक्षण को लेकर और क्या-क्या कदम उठाने चाहिए, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, टेक्नोलॉजीज़ की तो कोई कमी नहीं है, बास्केट पूरी भरी पड़ी है, लेकिन कौन सी टेक्नोलॉजी को कौन से क्षेत्र पे उतारना चाहिए इसके ऊपर मंथन ज़्यादा करना चाहिए। अब जैसे कि मैं सा, साधारण तौर पे कॉमन मैन का अगर व्यू लेते हुए बोलूँ तो हम आम तौर पे कहते हैं कि तालाब बनाने चाहिए और वाटर हार्वेस्टिंग करनी चाहिए, और हम जब ये रिकमेंडेशन देते हैं तो हम आम तौर पे भूल जाते हैं कि ये रिकमेंडेशन कौन से इलाकों के लिए हम दे रहे हैं।
जी।
क्या तालाब एरिड और सेमी एरिड एरिया में बनाने से क्या हम कुछ आ, हासिल कर पाएंगे, या ये टेक्नोलॉजी सिर्फ पर ह्यूमिड और ह्यूमिड एरिया के लिए होनी चाहिए?
हम्म, हम्म।
तो ये जो टैगलाइंस होती हैं इनको हम आमतौर पे भूल जाते हैं।
जी। हम्म, हम्म। जी।
दूसरा मैं आपको कहना चाहूँगी कि देश भर में हमें नर्मदा कैनाल प्रोजेक्ट सांचोर में जो किया गया है उसको रेप्लिकेट करना बहुत आवश्यक है। अब दर्शकों के जानकारी के लिए मैं बताना चाहूँगी कि ये मात्र एक ही कैनाल इरिगेशन सिस्टम है जिसमें स्प्रिंकलर इरिगेशन को इंटीग्रेट किया गया है और ये 24/7 रनिंग कैनाल सिस्टम है विद बैलेंसिंग रिजर्वायर्स, जिसके अंदर माइक्रो इरिगेशन की सहभागिता की गई है।
जी। हम्म, हम्म। जी।
ना केवल ये, ये मात्र एक ही हमारा कैनाल इरिगेशन प्रोजेक्ट है जिसमें बड़े स्तर पे तकरीबन 2240 वाटर यूज़र एसोसिएशंस बनाई गई हैं कंप्लीट प्रोजेक्ट एरिया में।
जी, तो आपका कहना है कि ऐसी जी, ऐसी कई परियोजनाओं की ज़रूरत है और परियोजनाओं या फिर कहें कि मॉडल्स को श-, की शुरुआत करने की काफ़ी ज़रूरत है ताकि वर्षा जल संचयन जो है काफ़ी बेहतर तरीके से और किया जा सके।
तो ये बहुत अच्छा मॉडल है। जी जी जी।
बिल्कुल बढ़ते हैं आगे। डॉक्टर रथ, आपके पास आना चाहेंगे, आपसे जानना चाहेंगे कि क्या जल संरक्षण के लिए नारा जो आपका संस्थान है किसानों को किसी तरह की आर्थिक सहायता भी देता है?
देखिए, पहले तो मैं डॉक्टर कौर जो बता रहे थे उससे मैं, मैं थोड़ा आगे आऊँगा।
हम्म, हम्म।
आपका जो 68 मिलियन हेक्टेयर जो इरिगेशन जो बता रहे थे उसमें करीब करीब 60 से 65 परसेंट जो है ग्राउंड वाटर है। तो ग्राउंड वाटर का ऑलरेडी हम एनर्जी यूज़ करते हैं ग्राउंड वाटर को खेती के लाने में लिए। हमारा पहला लक्ष्य होना चाहिए जितना ग्राउंड वाटर है अगर एनर्जी उसमें जा रहा है वाई उसको क्यों स्प्रिंकलर और ड्रिप में उसको यूज़ किया ना जाए, क्योंकि जो हमारा उसमें अभी जितना ग्राउंड वाटर में भी हमारा एफिशिएंसी करीब 60 से 70 परसेंट है।
हम्म, हम्म। जी।
अगर हम ड्रिप से स्प्रिंकलर में लाते हैं वो 80-90 परसेंट तक आ जाएगा।
हम्म, हम्म।
तो 20 परसेंट का जो अगर सेविंग भी होगा वो आपको दो खेती में ला सकता है, तीन खेती भी हो सकता है और उसका मॉइस्चर कंजर्वेशन भी रहेगा, पानी की जो ग्राउंड वाटर जो डिप्लीट हो रहा है वो भी संरक्षण होगा।
जी। जी।
बाकी आप जो अभी बता रहे थे आर्थिक सहायता के बारे में, actually national rainfed area authority जो है वो मेनली हम एक एडवाइजरी एजेंसी है, नॉलेज देते हैं डिपार्टमेंट को कैसे प्रोग्राम सही ढंग से चले उसके लिए हम उसके लिए प्लान और ये खाका तैयार करते हैं।
आर्थिक सहायता। हम्म हम्म। जी।
जो बहुत सारे प्रोग्राम आर्थिक सहायता के लिए मिलता है, जैसे हमारा कृषि मंत्रालय के अंदर पर ड्रॉप मोर क्रॉप जो कंपोनेंट है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के, उसके लिए ड्रिप स्प्रिंकलर के लिए सहायता मिलता है, तालाब खोदने के लिए सहायता मिलता है।
जी। हम्म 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 हम्म। जी।
ना हमारा राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के अंतर्गत आपको बहुत सारे तालाब है और अदर वाटर मैनेजमेंट के लिए भी मिलता है। इवन जो बहुत सारे बहुत से मेन जो लक्ष्य जो है कैसे आपका मॉइस्चर बढ़ाने के लिए ओनली पानी लाने से, पानी पहुंचा देने से नहीं होता है।
जी बिल्कुल, ये तमाम जो सहायता है वो दी जाती है, बिल्कुल। जी। हाँ हाँ।
आपका खेत में कैसे पानी संरक्षण करने का क्षमता बढ़ेगा आपका।
जी बिल्कुल। संरक्षण किया जाए उसके लिए भी काफी कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, बिल्कुल।
एक्चुअली अभी आप, हमारा जो भारत में सॉइल का जो कार्बनिक कार्बन कंटेंट जो है करीब पॉइंट एट परसेंट आ गया, बहुत नीचे जा रहा है।
जी।
ये भी खतरा है पानी संरक्षण का, जो जो संरक्षण होना चाहिए वो नहीं हो पा रहा है।
हम्म हम्म।
इसीलिए ज़्यादा हम अभी लक्ष्य ले रहे हैं कि जैसे कैसे जो प्लांट रेसिड्यू जो खेत में है वो उसको कैसे इनकॉर्पोरेट किया जाए सॉइल के अंदर, उसको वो भी मॉइस्चर संरक्षण में काफ़ी सहयोग करेगा।
हम्म हम्म। जी बिल्कुल, ताकि नमी बरकरार रखी जा सके। बिल्कुल डॉक्टर कुमार, आपसे जानना चाहेंगे आर्थिक सहायता के बारे में, आप क्या जानकारी देंगे?
हाँ, मैं दो बिंदु और जोड़ूँगा इसमें।
हम्म हम्म।
जहाँ तक कार्यक्रम का उत्साह और कार्यक्रम को अच्छी तरह किसानों को खेत तक पहुँचाना है तो प्रशिक्षण बहुत बड़ा कार्यक्रम है।
जी।
और प्रशिक्षण हमारे संस्थान और सभी संस्थान जितने आईसीआर के हैं सभी देते हैं और हर स्तर पर है। लाइन डिपार्टमेंट के ऑफिसर्स, चार महीने का कोर्स हमारे पास है, उसके बाद one month, fifteen days, one week and farmers तक जो जितने हमारे सेंटर्स हैं सभी उनको प्रशिक्षण दे रहे हैं। लेकिन वह प्रशिक्षण उसके अलावा भी बहुत सारे संस्थान दे रहे हैं, सभी लोग दे रहे हैं। जो जलागम प्रबंधन के माध्यम से प्राकृतिक संसाधन का संरक्षण है वो उसी माध्यम से हो सकता है। ओपन एरिया के बेसिस पर हमें अंदाज़ा ही नहीं लग पाता है कि कितना हमारे पर वर्षा की पानी है, कितना मिट्टी है, कितना कट रहा है। इस जानकारी के लिए जलागम के जो कंसेप्ट है उसी को लेकर चलना होगा। सत्तर के दशक में जो काम हुए थे, कुछ मॉडल वर्क वाटर सेट डेवलप हुए थे, फकोट, सुकुमाजरी हम सभी जानते हैं, वह मिसाल बना और नब्बे के दशक तक बहुत अच्छा एक अच्छा टेम्पो के साथ काम चलता रहा।
जी।
उसके बाद फिर लिवलीहुड कंपोनेंट ऐड हुआ, वाटर सेट प्लस की प्लस की एक्टिविटी आजकल हम लोग बात कर रहे हैं। तो नेचुरल रिसोर्स का संचय के लिए दो फ्रंट पर काम करना बहुत ज़रूरी है।
हम्म, हम्म।
एक उसमें संलग्न जो भी लोग हैं, जो लाइन डिपार्टमेंट हो या stake holder, primary stake holder किसान है, इन दोनों को अच्छी तरह प्रशिक्षण देना, उनकी जागरूकता बढ़ाना।
जी।
और मैं आपको बताऊं, यदि एक मिलीमीटर वर्षा को आप संचय कर रही हैं तो दस हज़ार लीटर पानी आप संचय कर रही हैं, और एक मिलीमीटर मिट्टी कट रही है तो पंद्रह टन मिट्टी कट जा रही है।
हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म, हम्म।
तो आप सोच सकते हो कि एक मिलीमीटर
हम्म।
एक हेक्टेयर से, एक हेक्टेयर से,
संचय से, एक हेक्टेयर एरिया से
जी।
एक हेक्टेयर एरिया से।
जी।
हम कितना अधिक पानी को संचय कर सकते हैं और उतना ही मिट्टी को बचा सकते हैं।
जी।
तो
प्रशिक्षण लेकर के किसान वर्षा जल का तो संरक्षण कर ही सकते हैं, साथ ही साथ मिट्टी का बचाव भी कर सकते हैं।
कर सकता है।
जी बिल्कुल, ये तो आपने जानकारी दे दी।
इसके
अब मैं आपसे आर्थिक सहायता के बारे में जानना चाहूंगी कि क्या किसानों को इसके लिए आर्थिक सहायता भी दी जाती है ताकि वो इसकी ओर आगे बढ़ें?
आर्थिक ए
जी बताएं डॉक्टर रथ।
जो हमारा जो कृषि मंत्रालय को जो रेनफेड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम है, तालाब बनाने के लिए छोटे किसान को पचहत्तर हज़ार तक सहायता मिलता है, जिसमें लाइनिंग भी उसमें प्रावधान है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
अगर लाइनिंग नहीं होगा तो थर्टी थ्री परसेंट कम, करीब पचास से साठ हज़ार मिलता है। अगर गांव में कम्युनिटी टैंक बनाते हैं, करीब बीस पच्चीस हेक्टेयर का कम्युनिटी टैंक इरिगेट करने के लिए, उसमें दस लाख तक भी प्रावधान है।
जी। हम्म, हम्म।
और वाटर शेड प्रोग्राम के माध्यम से वो जो जिस शेड्यूल ऑफ रेट, जो लोकल शेड्यूल ऑफ रेट होता है, उसके करीब नब्बे परसेंट तक सहायता मिलता है वाटर शेड प्रोग्राम का। तो आर्थिक सहायता मिलता है सारे वाटर कंजर्वेशन के लिए।
जी।
इसके अतिरिक्त आपका जो micro and drip sprinkler system के लिए पचास परसेंट सहायता मिलता है।
जी।
करीब सपोज एक लाख लगता है ड्रिप सिस्टम के लिए, पचास हज़ार सहायता मिलता है। उसके अतिरिक्त बहुत सारे स्टेट जो है उसके ऊपर उसको जैसे Farmers को एनकरेज करने के लिए अतिरिक्त सहायता देते हैं।
हम्म, हम्म।
जैसे कुछ कुछ स्टेट में नब्बे
राज्य सरकारों द्वारा अतिरिक्त सहायता दी जाती है ताकि किसान इसकी ओर अग्रसर रहें।
तो नब्बे परसेंट तक, नब, अस्सी, अस्सी नब्बे परसेंट तक सहायता भी मिलता है।
जी।
तो किसान उसका लाभ, लाभ लेना चाहिए।
जी बिल्कुल। हम्म, हम्म।
एंड ये drip sprinkler and other water management जो, जो जो सहायता मिल रहा, मिल रहा है, जो हमारा वेबसाइट, वेबसाइट में जो है उसको नज़र रख के उसको सही उपयोग में लाना चाहिए, उसका बेनिफिट लेना चाहिए।
ji. इसको अपनाना भी चाहिए, बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल, आप सभी का धन्यवाद देना चाहूंगी मैं, आपने हमारे इस कार्यक्रम में भाग लिया, हमारी चर्चा में आप लोग शामिल हुए और इतनी महत्वपूर्ण जानकारियां हमारे दर्शकों के साथ साझा की। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you, धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो देखिए, बरसात का पानी सहेजेंगे तो खेत हरे हरे से सजेंगे, फसलों के साथ साथ किसान भी फलेंगे। विश्वास है कि आज के विचार विमर्श से किसानों को बरसात का पानी सहेजने में मदद मिली होगी। तो आज के विचार विमर्श में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। चर्चा में भाग लेने के लिए, समय निकालने के लिए आप सभी का आभार। अब मिलते हैं अगले सप्ताह फिर किसी नए विषय पर करने के लिए विचार विमर्श। तब तक के लिए आप बने रहिए Doordarshan किसान पर। नमस्कार।